लोकसभा चुनाव के बाद बिहार की राजनीति पूरी तरह से करवट लेती हुई दिख रही है और उसका असर अब Jharkhand पर भी पड़ने लगा है, क्योंकि JDU के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं Jharkhand के, उन्होंने साफ तौर पे ये घोषणा कर दी है कि विधानसभा चुनाव के सभी 81 सीट पर JDU अकेले चुनावी मैदान में जाएगी। इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए JDU के महासचिव, JDU के नेता भगवान जी हैं, उनसे बात करते हैं। भगवान जी, आपके प्रदेश अध्यक्ष ने ऐलान कर दिया कि सभी 81 सीट पर लड़ेंगे। लोकसभा चुनाव में तो बड़ी दोस्ती के साथ मैदान में थे।
देखिए, सभी पार्टियों का मन रहता है कि हम सभी सीटों पर तैयारी करें। तो हमारे जो प्रदेश अध्यक्ष ने जो प्रमंडलीय बैठक का जो शुरुआत किया है, उसमें निर्णय हुआ है कि हम सभी सीटों पर अपना तैयारी करेंगे पुरजोर ढंग से, और आने वाले समय में हम हमारी तैयारी अच्छी होगी तो हम सभी सीटों पर लड़ेंगे। हमारे अध्यक्ष ने घोषणा किया है। और बिहार,
इसको क्या बिहार से जोड़कर देखा जाए कि बिहार में जो स्थिति बन रही है उसका असर है कि आप लोगों ने ये घोषणा कर दी?
देखिए, बिहार का अलग राजनीतिक समीकरण है। बिहार में हमारे जो नेता है और हमारी पार्टी वहाँ मजबूत है बिहार में, और हमारे जो नेता राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं सर्वमान्य नेता NitishKumar जी ने, उन्होंने जो फैसला लिया है, हम तो बार बार आपको बोल रहे हैं कि हमारे सर्वमान्य नेता NitishKumar जी ने जो गठबंधन पर फैसला किया, केंद्रीय मंत्रिमंडल हो या अन्य कोई मामला हो, उस पर पूरी पार्टी उनके नेतृत्व में एकजुट है। रहा Jharkhand की बात, तो Jharkhand में हम लोग परमंडल वाइज, हमारे जो प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए हैं SalkhanMurmu, उनके नेतृत्व में हम लोग परमंडल वाइज बैठक कर रहे हैं। जैसे परमंडल में जिस परमंडल की बैठक होती है, वहाँ के जिला अध्यक्ष, वहाँ के प्रदेश पदाधिकारी, वहाँ के इंपॉर्टेंट साथियों की एक बैठक हो रही है। उसी क्रम में कोल्हान प्रखंडल कोल्हान प्रमंडल से शुरू हुआ है बैठक, इसी चुनावी तैयारी को लेकर के। और अगली बैठक कल ही आपको, कल 7 तारीख को हजारीबाग में बैठक है, उसके बाद रांची में बैठक है, उसके बाद पलामू में प्रमंडल की बैठक है, उसके बाद दुमका प्रमंडल का बैठक होगा। तो हम लोग तैयारी में लग गए हैं यहाँ विधानसभा चुनाव की तैयारी में।
तो यहाँ बीजेपी के किसी नेताओं से बात हुई है कि विधानसभा चुनाव में कैसे आना है, किस रूप में आना है? क्योंकि लोकसभा चुनाव के दौरान तो कई बैठकें हुई जिसमें NDA के जितने आप लोग साथी हैं, एलजेपी हो, JDU हो, बीजेपी हो, आजसू हो, सभी बैठे। अब तक कोई बात हो पाई है या बिना बात हुए ही ये घोषणा हो गई?
देखिए, ऐसा है कि Jharkhand में चुनावी जो माहौल था उसमें हमारे जो NDA के नेता और पार्टी के हमारे सर्वमान्य नेता, JDU के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, बिहार के मुख्यमंत्री, लोकप्रिय मुख्यमंत्री, उनका डायरेक्शन था कि Jharkhand में NDA को मदद करना चाहिए। तो यहाँ का पार्टी ने पूरे तन मन धन से जो NDA के उम्मीदवार थे यहाँ रांची में, चाहे कहीं भी Jharkhand में, सब जगह JDU ने पूरे तन मन धन से उनको मदद किया। लेकिन जहाँ तक अपना तैयारी, किसी भी दल की स्वतंत्रता है अपना तैयारी करने का, तो हमारे नेता जो NitishKumar जी हैं वो सर्वमान्य नेता है, और Jharkhand पार्टी अपनी तैयारी अपने ढंग से कर रही है। इस तमाम बैठकों का दौर जब खत्म हो जाएगा तो हम लोग पटना में हमारे जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उनके नेतृत्व में राष्ट्रीय अध्यक्ष से बात करेंगे और राष्ट्रीय अध्यक्ष का जो निर्णय होगा अंतिम होगा। राष्ट्रीय अध्यक्ष से हम लोग पूछेंगे कि आगे आपका क्या निर्णय है, जो निर्णय वो बताएंगे उसके साथ जदयू खड़ी है यहाँ Jharkhand.
अच्छा, अभी दो मंत्रिमंडल में सीट खाली हो चुकी है, हालांकि आप लोगों की दावेदारी नहीं बनती है, लेकिन बोर्ड निगम में आपकी भागीदारी हो सकती है, क्या आप लोगों की नज़र उस पर है?
देखिए, हम बोले ना किसी भी रूप में यहाँ शामिल अगर पार्टी अगर NDA में करना है यहाँ, तो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जो है सर्वमान्य नेता आदरणीय NitishKumar जी, उनका निर्णय अंतिम होगा। उनका जो निर्णय होगा उसको यहाँ का पार्टी माने मानेगा पूरा।
तो बिल्कुल देखिए, अंतिम निर्णय हालांकि NitishKumar को ही लेना है, लेकिन पार्टी के तेवर से ये जरूर साफ हो रहा है कि बिहार की राजनीति का असर Jharkhand में पड़ रहा है और यही वजह है कि लगातार बैठकों का दौर जारी है, प्रदेश अध्यक्ष की तरफ से बयानों का दौर जारी है कि सभी 81 सीट पर चुनाव लड़ेंगे। तो देखना होगा कि बिहार का असर Jharkhand पर और कितना पड़ता है और Jharkhand की राजनीति इससे कितनी प्रभावित होती है। अपने सहयोगी शशि प्रताप के साथ सनी शरद, एबी न्यूज, रांची।